दोस्तों, भूलकर भी इस तरीके का हाइब्रिड gulab ka paudha नर्सरी से लेकर मत आइए। अगर आप इस तरीके का हाइब्रिड gulab ka paudha नर्सरी से लेकर आते हैं तो कुछ दिनों तक तो हमारी इसकी ग्रोथ अच्छी तरीके से चलती है और फिर धीरे धीरे हमारा पौधा ऊपर से बिल्कुल ग्रोथ लेना बंद कर देता है और फिर हमारा पौधा अचानक मर जाता है। तो दोस्तों, जब मैं स्टार्टिंग में नर्सरी से पौधा लेकर आता था तो मुझे इसकी केयर करने के बारे में बिल्कुल भी नहीं पता था और लगभग आज के समय में नब्बे प्रतिशत लोगों को इसके बारे में नहीं पता होगा। लेकिन आज की इस वीडियो को देखने के बाद आपको इसकी केयर करने का पूरा तरीका आ जाएगा और आपका कोई भी नर्सरी से लाया हुआ पौधा नहीं मरेगा। तो दोस्तों ये देख सकते हैं, मैं एक नर्सरी से हाइब्रिड gulab ka paudha लेकर आया हूँ जो कि पिंक कलर का पौधा है। अब दोस्तों इस पौधे में एक ऐसी कमी हो गई है, अगर मैं उसको नहीं देखूँगा, मतलब उसको मैं इस कमी को पूरा नहीं करूँगा तो मेरा पौधा मर जाएगा। ये देखिए दोस्तों, मैं लेकर आया हूँ नर्सरी से ये पौधा और ये इस तरीके के हमारे पॉलीथीन में तो फिलहाल ये नहीं है, ये कट्टे टाइप का इसका एक पॉली बैग दिया हुआ है। तो इस पौधे, इस बैग को आप आसानी से निकालने के बाद इसमें आप चाहें तो दूसरा एक पौधा भी लगा सकते हैं। तो उसको निकालने का तरीका ये है, इसको आप इस तरीके से हल्के हल्के हाथ से दबाइए और ये नीचे से आसानी से निकल जाता है। अगर आप पहली बार पौधा लेकर आए हैं तो आप ज्यादा ज्यादा जबरदस्ती मत करिए, आप इसके, इसका जो ये पॉली बैग दिया हुआ है इसको आप कट करके हटा दीजिए, क्योंकि अगर आप इसको सही तरीके से हटाएंगे नहीं तो आपकी रूट खराब हो जाएगी। और फिलहाल वैसे तो इसकी काफी रूट है, ये हमारा खराब नहीं होगा, मैंने इसको आसानी से निकाल लिया है। इसके बाद हमें क्या करना है, इसकी लगभग बीस से तीस परसेंट मिट्टी हटा देनी है, क्योंकि इसकी रूट अच्छी तरीके से डेवलप हो जाती है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं लगभग इसकी बीस तीस परसेंट मिट्टी हटा दूंगा और इसके बाद जब इसकी हल्की हल्की सी रूट दिखनी शुरू हो जाएगी, मतलब हमारी जो रूट है वो दिखनी शुरू हो जाएगी, तो फिर हम इसको ट्रांसप्लांट करेंगे। तो दोस्तों इसकी मिट्टी बनाने का भी विशेष ध्यान देना होता है। अगर आप गुलाब की मिट्टी अच्छी तरीके से नहीं बनाते हैं तब भी हमारा gulab ka paudha मर जाता है। तो मैं आपको मिट्टी बनाने का भी एक नया तरीका बताने वाला हूँ, जिससे कि हमारा gulab ka paudha बहुत ही तेजी से फास्ट ग्रोथ करेगा। अब इस गुलाब के पौधे को मैं इस आठ इंची के मिट्टी के गमले में लगाने वाला हूँ, क्योंकि मिट्टी के गमले में हमारा पौधा बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रोथ लेता है। इसके बाद मैं इसमें एक गिट्टी भी रख देता हूँ, जिससे कि इसमें पानी अच्छी तरीके से निकलता रहे और पानी बिल्कुल भी ना रुके। ये देखिए मैंने एक गिट्टी रख दी है। गिट्टी रखने के बाद अब मैं आपको इसका मिट्टी बनाने का तरीका बताता हूँ बिल्कुल नए तरीके से। तो मिट्टी सबसे पहले मैंने ले ली है तीस परसेंट। तो ये हमारी वही मिट्टी है जो हमारे खेतों में मिल जाती है, आपके घर के आसपास आपको ये आसानी से मिल जाती होगी। तो आपको क्या करना है, इस मिट्टी को तीस परसेंट लेना है। अगर आपको ये मिट्टी नहीं मिल पा रही है तो दोस्तों आपके पास जो पुरानी मिट्टी है आप उसे दो तीन दिन धूप में सुखा के रख लीजिए और इसके बाद आप इसका यूज कर सकते हैं। इसके बाद मैं इसमें एक ऐसी चीज डालने वाला हूँ जिससे कि हमारी मिट्टी बिल्कुल हल्की हो जाएगी और हमारी ये जो चीज है ये खाद का भी काम करेगी। तो इसको बोलते हैं धान की भूसी। ये बहुत ही आसानी से मिल जाती है, अगर आप किसी धान, जहाँ पे धान कूटते हैं वहां से आप ला सकते हैं। तो मैंने लगभग दस परसेंट, बीस परसेंट भी ले लेंगे तो काम चल जाएगा। तो बीस परसेंट मैंने ले ली है धान की भूसी, जिसे राइस हस्क भी कहते हैं। और इसके बाद मैंने इसमें तीस परसेंट डाल दी है गोबर की खाद। बस हम ये तीन चीजें ही इसमें मिलाएंगे और हमारा पौधा बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रोथ करेगा और हमारी मिट्टी भी बिल्कुल हल्की रहेगी। अगर आप Terrace gardening करते हैं, आप अपने छत पर ये पौधा लगा रहे हैं तो इससे आपकी मिट्टी भी हल्की बनेगी और इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं रुकेगा। और ये, ये जो हम मिट्टी तैयार कर रहे हैं ये गुलाब के पौधे को बहुत ही ज्यादा पसंद आती है। मैंने इसमें ऑलरेडी लगा रखा है और बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट मिलता है। तो चलिए अब हम इसमें मिट्टी डाल लेते हैं जो हमने तैयार की है। ये देखिए मैंने मिट्टी को इसमें डाल दिया है। मिट्टी को डालने के बाद अब हमें एक बार पौधे को भी सेट करके देखना होगा, क्योंकि अगर हम इसको ज्यादा ऊपर लगा देंगे तो फिर पानी डालने में भी दिक्कत होती है। तो हमारा लगभग एक से डेढ़ इंच का तो ऊपर गैप रहना चाहिए, जिससे कि हम अगर पानी डालें तो पानी उसमें नीचे से वो निकल जाए। ये देखिए हमने मिट्टी इसमें अच्छी तरीके से डाल दी है और मिट्टी डालने के बाद अब हम पौधे को रख के देखेंगे कि हमारा पौधा ठीक आ रहा है या नहीं। तो दोस्तों इस पौधे को हमें बिल्कुल सेंटर में लगाना है इस तरीके से। ये देखिए मैंने सेंटर में पौधे को रख दिया है और इसके बाद हम क्या करेंगे, हमारी जो मिट्टी है वो चारों तरफ़ को भर देंगे, हल्का सा दबा के पौधे को रखेंगे ताकि इसकी जो हमारी रूट है वो अच्छी तरीके से नीचे डेवलप हो जाए। ये देखिए मैंने पौधे को सेट कर दिया है और इसके बाद हम साइडों में अच्छी तरीके से मिट्टी भर देंगे। तो कुछ लोग दोस्तों करते क्या है, वो मिट्टी ऐसे ही भर के छोड़ देते हैं, लेकिन मिट्टी को दबाना भी काफी जरूरी होता है। अगर आप मिट्टी को दबा दबा के नहीं भरेंगे तो फिर आपके मतलब इसमें एयर अंदर रह जाती है और इसके बाद भी हमारा पौधा मर जाता है। तो मिट्टी डालते समय आप इस बात का भी ध्यान रखें, जब भी आप इसमें मिट्टी भरते हैं तो आप इसमें साइड में इस तरीके से दबाते रहिए। देखिए मैं आपको दबा के दिखाता हूँ इसमें कितना गैप अभी आपको दिखाई दे रहा होगा। ये देखिए मैंने जैसे कि इसे दबाया तो हमारा कितना इसमें गैप आ गया है। कुछ लोग करते क्या है, इसी तरीके से मिट्टी को भर देते हैं और इसके बाद उसमें पानी डाल देते हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी गलती नहीं करनी है हमें। ये देखिए कितना गैप इसमें आ रहा है अभी भी। तो चलिए अब मैं आपको पौधे में सभी मिट्टी भर के दिखा देता हूँ और इसके बाद हमें इसकी वाटरिंग कर देनी है और फिर हमें इसे फुल सनलाइट में रख देना है, क्योंकि अभी विंटर सीजन चल रहा है तो मतलब धूप तो बिल्कुल ना के बराबर है, तो हम इसे फुल सनलाइट में रख सकते हैं। तो ये देखिए मैंने इसको अच्छी तरीके से भर दिया है और मैं सारी मिट्टी अच्छी तरीके से इसमें ठोक कर भर देता हूँ। ये देखिए हल्के हल्के हाथ से दबा के हम इस तरीके से भर देंगे। अब दोस्तों gulab ka paudha तो हमारा अच्छी तरीके से रिपोर्ट हो चुका है। अब मैं आपको वो कमी बताता हूँ जिसको लगभग नब्बे प्रतिशत लोग इग्नोर कर देते हैं, जिसकी वजह से उनका पौधा मर जाता है। तो जब भी आप इस तरीके का gulab ka paudha लेकर आते हैं तो आप समझ जाइए ये हमारा ग्राफ्टेड पौधा होता है जिसमें कलरफुल फूल आते हैं। तो दोस्तों ग्राफ्टेड का मतलब ये होता है कि हमारा जो ऊपर की टहनी होती है वो अलग पौधे की होती है और नीचे की हमारी टहनी अलग पौधे की होती है। मतलब नीचे हमारा जंगली पौधा होता है और ऊपर हाइब्रिड जो हमारा मतलब जिसमें रंग बिरंगे फूल होते हैं वो टहनी लगा दी जाती है। अब दोस्तों होता क्या है, ये जो हमारी नीचे टहनी निकल रही है ये हमारा ग्राफ्टेड मतलब जंगली पौधे में निकल रही है। तो अगर ये टहनी रहेगी तो हमारा ऊपर का पौधा बिल्कुल भी ग्रोथ नहीं करेगा, उल्टा हमारा ऊपर का पौधा मर जाएगा और ये बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रोथ करती रहेगी। और इसका नीचे रहने का कोई फायदा भी नहीं है क्योंकि इसमें हमारे जंगली फूल आएंगे और ऊपर वाले में हमारे फूल नहीं आ पाएंगे। तो जब भी आपको ग्राफ्ट वाले हिस्से से नीचे कोई भी टहनी दिखाई दे आप उसको तुरंत कट कर दीजिए। अगर आप उसको कट नहीं करेंगे तो हमारा पौधा नीचे से ग्रोथ करता रहेगा और ऊपर की टहनी बिल्कुल सूख जाएगी और फिर इसके बाद कोई फायदा भी नहीं होगा क्योंकि हमारा पौधा जंगली ही रहेगा। तो इस टहनी को आपको समय समय पे कट करते रहना, रहना है। जब भी आपको इस तरीके की कोई भी टहनी दिखाई दे आप इसको कट करके फेंक दीजिए। अब इसके बाद आपको इसमें पानी डालना है और आपको इसको फुल सनलाइट में रख देना है क्योंकि इस टाइम विंटर सीजन है और विंटर सीजन में इसको काफी अच्छी तरीके से धूप की जरूरत होती है। तो आपको वीडियो कैसी लगी आप नीचे कमेंट करके जरूर बताइए। इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।